सो गाइज़ आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप instagram यूज़ करते हैं, instagram में आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ जाती है जब भी instagram को ओपन करते हैं या यूज़ कर रहे होते हैं, network request failed please try again later. अगर आपको आपके instagram में कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ चुकी है नेटवर्क से रिलेटेड, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, ये प्रॉब्लम मेनली देखी जाती है जब आपको नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, मतलब इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, एयरप्लेन मोड जो होता है उसको आपको ऑन करना है, जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं। ऑन करने के बाद 10 सेकंड ऑन रखिए उसको या 20 सेकंड, फिर उसको बंद कर दीजिए। आपके जो नेटवर्क होंगे रिफ्रेश होकर आ जाएंगे, इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो भी सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आप जो है किसी के हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो जाइए या वाईफाई से कनेक्ट हो जाइए, तो आप देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो उसके बाद क्या करना है, आपको अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, रिबूट कर लेना है। फिर उसके बाद आपको ये काम करने के बाद प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना होगा आपका जो instagram है। तो instagram को एक बार सर्च कर लेते हैं। instagram सर्च करने के बाद यहाँ पर अगर आपको दिखाता है instagram का अपडेट, जैसा कि आप देख भी सकते हैं मुझे instagram का अपडेट यहाँ पर शो कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, instagram को अपडेट पर लगा दूंगा। जैसे मैं instagram को अपडेट पर लगाऊंगा, यहाँ पर जो है अपडेट होने के बाद मेरी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, कई बार टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो आप जो है उसको अपडेट पर लगा दें तो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे यहाँ पर ऐप्स में आना है, ऐप्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज ऐप्स है, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सर्च ऐप्स। सर्च ऐप्स में आपको अपने instagram को सर्च कर लेना है। तो instagram को सर्च कर लेते हैं, instagram. तो instagram को सर्च करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर instagram आ चुका है, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, एक स्टोरेज का और नीचे क्लियर डेटा का। यहाँ पर या तो आप स्टोरेज पर क्लिक कर सकते हैं और नीचे क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए, या फिर आप नीचे से ही इसका क्लियर ऑल डेटा कर सकते हैं। ये काम आपको करना होगा। तो आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, फिर आपको वो एरर देखने को नहीं मिलेगा। बस आज के वीडियो में यही, मिलते हैं नेक्स्ट।